मित्रों, मैं हूं Jagdanand Jha और आज आपको बताने जा रहा हूं कि उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम द्वारा संचालित सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षणम नामक योजना के तहत नियुक्त प्रशिक्षक फेसबुक के सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षण ग्रुप से कैसे जुड़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम खोजते हैं अपने मोबाइल में फेसबुक मीनू बटन को और हम यहाँ क्लिक कर चुके हैं। फेसबुक खुलते ही सबसे पहले हम सर्च करेंगे उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम को। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम का अकाउंट देवनागरी लिपि में लिखित है। आप देवनागरी अपने कीबोर्ड में सेट कर लें और यहाँ पर उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम लिखकर सर्च करें। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम ये लिखते ही आपको यहाँ पर ऑप्शंस आ जाते हैं और ऑप्शन में आपको एक उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम भी दिखेगा। आप उस पर टैब प्रेस करते हैं। टैब प्रेस करते ही ये उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम का लोगो लगा हुआ एक आता है, उस पर भी टैब प्रेस करते हैं और उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम का अकाउंट खुल जाता है। ये देखिए, इस पर सारे प्रशिक्षक अपने अपने विवरण भी लिखते रहते हैं। यहाँ आने के बाद सबसे पहला काम ये करना है कि मैसेज जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पर टैब प्रेस करते हैं। टैब प्रेस करते ही मैसेज खुलेगा और खुलते ही यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे, मैसेज भेजेंगे अपना नाम लिख करके और अपने ज़िले का नाम, मैसेज सेंड कर दें। जैसे कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, मैं अपना नाम लिख दिया और ज़िले का नाम लिख करके सेंड कर दिया, ये चला गया। इससे ये जानकारी होती है कि कोई प्रशिक्षक सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षण नामक समूह अर्थात ग्रुप से जुड़ना चाह रहा है और वह संस्थान का प्रशिक्षक है। इस प्रकार सूचना प्राप्त होते ही, मैसेज प्राप्त होते ही आपको सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षण ग्रुप से जोड़ दिया जाता है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आप ग्रुप से जुड़ गए हैं? तो सबसे पहले आप ग्रुप को खोजें। देखिए यहाँ पर ग्रुप नामक एक मीनू बटन है, आपको दिख रहा होगा ग्रुप्स लिखा है और उसके चिन्ह भी हैं, पेजेस के नीचे ग्रुप्स है। इस पर टैब प्रेस कीजिए। टैब प्रेस करते ही ये ग्रुप्स दिखेंगे जिसमें आप जुड़े होंगे। इसी में आप सर्च कीजिए। यदि आप बहुत सारे ग्रुप से जुड़े होंगे तो एक ग्रुप सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षणम नामक ग्रुप भी आपको इसी में से दिख जाएगा। मैं भी जुड़ा हुआ हूँ, इसीलिए मुझे ये ग्रुप दिख रहा है और इसको फेवरेट ग्रुप में मैं शामिल कर रखा हूँ।
इस सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षण ग्रुप पर हम टैब प्रेस करते हैं। टैब प्रेस करते ही यह ग्रुप हमारे सामने खुलकर आ जाता है। यह देखिए, यहाँ पर उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम लिखा हुआ है, फ़ोन नंबर भी डाला हुआ है। इसमें अब करना क्या है आपको, आप जो व्हाट्सएप पर अब तक सूचना देते रहे हैं वह सारी सूचनाएं अब यहाँ पर हमें देंगे। उसके लिए यहाँ प्रत्येक दस दिनों में एक पोस्ट लिखा जाता है, जैसा कि आपको ये पोस्ट दिख रहा होगा। अब इस पोस्ट के ही कमेंट बॉक्स में आपको सारी सूचनाएं देनी है, ताकि प्रत्येक प्रांत अर्थात उत्तर प्रदेश को छह प्रांतों में विभाजित किया गया है, इस प्रांत के रहने वाले सारे प्रशिक्षक इसी के कमेंट बॉक्स में सूचना देंगे तो सारी सूचनाएं एक जगह संग्रहित हो जाती है। इसमें लिखा है, काशी प्रांते एकादशतः विंशति जुलाई पर्यन्तम आरभ्यमाणस्य प्रशिक्षण शिबिरस्य सूचना अत्र टिप्पण्यां स्थापयन्तु। अर्थात यदि आपके प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन 11 से 20 जुलाई के बीच में हुआ है तो इसके इस कमेंट में, टिप्पणी में यहाँ पर आप सूचना दीजिए। यहाँ देखिए लोग सूचना दिए हुए हैं, वैसे ही आप भी यहाँ पर सूचना टिप्पणी में लिख सकते हैं। यहाँ पर लिख करके भेज दीजिए, फोटो लगा दीजिए। हाँ, ध्यान यह रखना है कि यदि आपने किसी प्रशिक्षण शिविर का मान लिया कि आपने 8 जुलाई को आरंभ किया तो यहाँ पर आप सूचना न दे करके आप खोजते हैं। यदि आप वाराणसी के रहने वाले हैं तो वाराणसी के लिए देखिए कहीं और पोस्ट है जिसमें लिखा है एक तारीख से दस तारीख के बीच में आरंभ होने वाले शिविर की सूचना टिप्पणी में यहाँ देनी है, उसको आपको खोजना पड़ेगा। और खोजते खोजते हम खोजते हैं, ये सामने सूचना आ गई और इसकी टिप्पणी उसके बारे में यहाँ कमेंट में, यहाँ टिप्पणी में हम अपनी सूचना, यहाँ फोटो या और सारे विवरण देंगे। विवरण लिखते वक्त यह ध्यान रखें, अपने जनपद का नाम, जिस तारीख को आरंभ किया, जिस स्थान पर चला रहे हैं और जो जो प्रशिक्षक उसको में पढ़ा रहे हैं उसका विवरण यहाँ पर लिख देंगे। लिखते वक्त संस्कृत में ज़रूर लिखें और देवनागरी का प्रयोग करें। इस प्रकार से आपकी सूचनाएं यहीं पर संकलित होते हुए जाती है। बीच-बीच में सूचनाएं भी यहाँ देते रह दिया जाता है और आप इसको आगे पीछे करके सूचना भी पढ़ते रहेंगे। इस प्रकार हम लोग यहीं पर ग्रुप पर ही सभी प्रकार की सूचनाएं देते हैं। तो आशा करता हूं कि अब आप आसानी से सरल संस्कृत संभाषण प्रशिक्षणम फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकेंगे और यहाँ पर टिप्पणी में अपनी सूचनाएं दे सकेंगे। धन्यवाद।